तो दोस्तों, JOSAA के राउंड वन के सीट अलॉट हो चुके हैं। तो आज हम बात करते हैं कि टॉप टेन NITs में कितनी कितने मैक्सिमम रैंक गई है, Opening Rank और Closing Rank. तो मैं जेंडर न्यूट्रल की बात करूँगा, अदर स्टेट की जो रैंक होती है उनके लिए। तो सबसे पहला है हमारे पास NIT Trichy, जिसकी Opening Rank है 163 और क्लोजिंग हुई है 564 पे। उसके बाद सूरतकल 578 Opening, क्लोजिंग है 1002। उसके बाद तीसरे नंबर पे है राउरकेला 871 और क्लोजिंग हुई है 2021 पे। और फिर आता है आपका वरांगल फोर्थ नंबर पे। ये जो ऑर्डर है ना, ये नर्फ रैंकिंग के बेसिस पे है, 2020 नर्फ रैंकिंग के बेसिस पे है, ठीक है दोस्तों। तो वरांगल है जिसका है आपका 616 Opening और 1167 पे क्लोज। कलिकत ये है आपका 1642 पे ओपन और 2869 पे क्लोज। फिर आता है आपका VNIT Nagpur, जिसकी Opening है 1568 और क्लोजिंग है 3780। फिर आता है आपका जयपुर, वो है आपका 693 Opening, 3160 क्लोजिंग। फिर आता है आपका NIT Kurukshetra two five two two five two five पे आपकी है Opening और 4353 पे आपकी है क्लोजिंग। फिर आता है आपका सिलचर, जो कि है आपको Opening 5496 पे आपकी Opening है और क्लोजिंग है 8668 पे। फिर आता है आपका दुर्गापुर, जिसकी Opening है 4846 और क्लोजिंग होती है 7159 पे। फिर लास्टली आपका आता है इलाहाबाद, जिसकी Opening है 783 <clears throat> और क्लोजिंग है 2613। तो दोस्तों एक बात आप गौर करिएगा कि मैंने बोला तो टॉप 10 था, लेकिन फिर भी मैंने इलाहाबाद को इंक्लूड किया है, क्योंकि दोस्तों इलाहाबाद बेसिकली पता नहीं क्यों नर्फ में नीचे जा रहा है, पता नहीं किस क्राइटेरिया में इलाहाबाद को नीचे है। लेकिन इलाहाबाद की जो कट ऑफ आप देखेंगे ना, 783 Opening और 2613, तो ये कट ऑफ ना टॉप 5 NITs के पास आती हैं, ठीक है। ये कट ऑफ आपके कलिकत के बराबर है, ये समझिए, ठीक है। तो पता नहीं ये क्यों इलाहाबाद अच्छा नहीं कर पा रहा है, लेकिन उसकी प्लेसमेंट बहुत ही ज़बरदस्त है। उसका मतलब सब कुछ, सब कुछ ही बहुत अच्छा है, बहुत पुराना इंस्टीट्यूट है, बहुत अच्छा प्लेसमेंट है। लेकिन चलिए ठीक है, वो लोग देखेंगे इसके ऊपर। तो चलिए आज के लिए यही अंत करते हैं। और हाँ दोस्तों, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा कि आपको पहले राउंड में कौन सी सीट अलॉट हुई है, ठीक है। तो चलिए बाय बाय। और हाँ, और काउंसलिंग में ध्यान से सब कुछ पढ़ के जाइएगा, कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, नहीं चाहिए होते, पूरी गाइडलाइंस आती हैं, तो पूरा पढ़ के जाइएगा। कोई जल्दबाजी नहीं, अब तो कुछ करने को है नहीं, आपने अपनी परफॉर्मेंस दे चुकी है, रैंक आ चुके हैं, तो उस पर आप ध्यान दीजिए। तो चलिए बाय।